आज का पाठ है जनसंचार। इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम पर्पज से काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं। और शुरू करते हैं इस चैप्टर के से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ने की और समझने की। पहला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि संचार किसे कहते हैं। संचार अपने भावों एवं विचारों को दूसरों के साथ बांटने की महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, अर्थात आपसी समझ, विश्वास एवं बेहतर मानवीय संबंधों को स्थापित करने के लिए सूचना तथा विचारों के आदान प्रदान को संचार कहते हैं। कहने की बात है कि आ, मतलब ये है कि हम अपनी बातों को दूसरों तक कैसे पहुंचाएं। एक माध्यम तो है कि हम बोलकर लिखकर लोगों को अपनी बातों को पहुंचाया करते थे, लेकिन दूर दूर तक अपनी बातों को कैसे लोगों तक पहुंचाया जा सके, उसके लिए जिस प्रक्रिया का इस्तेमाल यानी जिस तरीके का इस्तेमाल किया जाता है वो संचार है। अब कैसे कि कहीं भी किसी दूसरे राज्य में कोई घटना घटित हो रही है, न्यूज़ के माध्यम से जब हम उन्हें अपने राज्यों में देखते हैं तो वो दूर ये जो संचार है ये इसका एक बेहतरीन प्रयोग हुआ कि दूर बैठे लोगों को भी उसकी जानकारी हो रही है। अब एक बार फिर से हम जब इस उत्तर को पढ़ेंगे तो आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। तो संचार किसे कहते हैं? संचार अपने भावों एवं विचारों यानी अपनी बात को बताने के लिए दूसरों के साथ बांटने की जो एक प्रक्रिया है, जिसमें आपसी समझ, विश्वास एवं बेहतर मानवीय संबंधों को स्थापित करने के लिए सूचना तथा विचारों के आदान प्रदान को संचार कहते हैं। तो संचार जो है एक बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में बोल दिया जाए तो अपनी बात को, किसी भी तरीके की बात जो है वो दूर दूर तक जब पहुंचाई जाती है, जिस प्रक्रिया का प्रयोग करके उसे संचार कहते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर दो, सामाजिक संपर्क से क्या तात्पर्य है? पहली बात तो आप शब्दों पर ध्यान देंगे और उन्हीं से ही बहुत सारे जो बातें हैं आपको समझ में आ जाएंगी। संपर्क यानी एक दूसरे के कनेक्शन में आना और सामाजिक यानी समाज से जुड़ा। तो सामाजिक संपर्क से क्या तात्पर्य है? एक समुदाय तथा समाज के आपसी संपर्क को संचालित करने के लिए सामाजिक संपर्क के माध्यमों की आवश्यकता होती है। एक समुदाय तथा समाज के आपसी संपर्क, मान लीजिए आप जहां रहते हैं आपको अपने पड़ोसियों से संपर्क बनाए रखने के लिए उनसे मिलना जुलना, छोटी मोटी बातें, और फिर जब आपका कनेक्शन बहुत बेहतरीन हो जाता है तो आप डेली बेसिस पर उन, आप अपने कनेक्शन के बेसिस पर उनसे कांटेक्ट करते रहते हैं।
तो वही है सामाजिक संपर्क। अब ये पड़ोस की बात जो होगी वो एक छो, छोटा लेवल है और बड़ा लेवल जो है कि आप संचार का प्रयोग कर करके आप इंटरनेट के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से और भी ऐसी आज के टाइम में बहुत सारे सोशल मीडिया के माध्यम से हम दूर दूर बैठे लोगों से भी कांटेक्ट अच्छा बना पाते हैं, जो कि सामाजिक संपर्क के अंतर्गत ही आ जाता है। कहने का मतलब है कि समाज से अपने संबंधों को बेहतरीन बनाने के जो तरीके हैं और जो प्रक्रिया है वही सामाजिक संपर्क है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन। अब आप ये देखिए, पाठ जो है जनसंचार है, संचार जिसमें लोग एक दूसरे से जुड़ते हैं, किन किन माध्यमों से, किन किन तरीकों से, उन्हीं की चर्चा हो रही है, उन्हीं से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं, संचार का प्रयोग किस उद्देश्य से किया जाता है? अपनी समस्याओं, चिंताओं आदि के कारण मनुष्य अपने विचारों को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने के उद्देश्य से संचार का प्रयोग करता है। अब संचार का प्रयोग क्यों किया जाता है? आप देखेंगे कि कहीं किसी भी जगह, दूसरे देश में, राज्य में कोई समस्या होती है तो संचार का प्रयोग करके तुरंत पूरे देश में या संसार में वो बात लोगों को पता लग जाती है। उसके माध्यम से दूसरे लोगों से मदद ली जा सकती है या फिर ये आ, लोग मिलकर किसी गलत चीज के लिए प्रोटेस्ट कर सकते हैं, जिसके माध्यम से उन चीजों में सुधार लाया जाता है। अगर संचार ना होते तो उन्हीं क्षेत्र विशेषों में वो घटनाएँ घटित होकर रह जाती, ना तो लोगों को पता लगता और ना ही लोगों की मदद हो पाती। तो ये एक तो वह ये वो एग्जाम्पल है जो कि बहुत ही नेसेसरी है, उसके लिए तो संचार का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन बहुत सारी ऐसी भी बातें हैं, छोटी बड़ी बहुत सारी बातें हैं जिनके लिए हम संचार का बहुत बेहतरीन प्रयोग कर रहे हैं। आप घर बैठे संचार का प्रयोग करते हुए एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जॉब्स ले रहे हैं, अपने रिश्तेदारों से कांटेक्ट कर पा रहे हैं। ये रोजमर्रा की चीजें जो हमारे संचार माध्यमों के कारण ही पॉसिबल हो पाया है। तो संचार का प्रयोग किन उद्देश्यों से किया जाता है? अपनी समस्याओं को, चिंताओं को आदि के कारण मनुष्य जो है अपने विचारों को दूसरों के समक्ष उनके सामने रखता है अभिव्यक्त करने के लिए, तो उसके उद्देश्य से संचार का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, संचार की प्रक्रिया के घटक या संचार प्रक्रिया के मूल तत्व कौन कौन से हैं? संचार प्रक्रिया के घटक या मूल तत्व हैं प्रेषक, संदेश, संचार माध्यम, संकेतीकरण, संकेत वाचन, ग्राहक, फीडबैक एवं विघ्न, शोर एवं तकनीकी अवरोध हैं। तो ये सब क्या है? इसके मूल तत्व हैं। अगला प्रश्न है हमारे सामने प्रश्न नंबर पांच, फीडबैक क्या है? फीडबैक जैसे शब्द का प्रयोग जो है आज के टाइम में बहुत होता है, तो ऑलमोस्ट सभी जानते हैं कि फीडबैक का जो वर्ड का मीनिंग जो है वो क्या होता है। तो हम कनेक्ट करेंगे वर्ड के मीनिंग के साथ ही। संचार प्रक्रिया में प्रेषक के द्वारा भेजा गया जो संदेश है उसे जब प्राप्त कर लिया जाता है, उस पर संदेश का प्रापक यानी प्राप्त करने वाला जो प्रतिक्रिया प्रेषक तक पहुंचाता है वही फीडबैक है। हम सभी को मालूम है फीडबैक क्या होता है, हम क्या रिस्पॉन्ड कर रहे हैं उससे संबंधित, किसी भी से संबंधित हमारी क्या प्रतिक्रिया है। मान लीजिए आपको ये वीडियो दी जा रही है आपके एग्जाम पर्पज से कि आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए। आप वीडियो को पा रहे हैं, आपको अगर लग रहा है सच्ची में कि ये Question Answer जो है आपको हेल्प करने वाले हैं, तो आपका फीडबैक रहेगा मेरे लिए या मेरी वीडियोस के लिए, मेरे चैनल के लिए कि बहुत अच्छा है। जिनको नहीं पसंद आएगा उनके लिए ये बिल्कुल नहीं अच्छा होगा। तो अच्छा हो या बुरा हो, फीडबैक है कि आपको ये चीज किस वे में लगी, किस लेवल तक आपको पसंद आई या फिर आपको हेल्प कर रही है, तो ये आपका फीडबैक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेंगे हम, क्वेश्चन नंबर सिक्स, माध्यम संचार किसे कहते हैं? माध्यम संचार का वह रूप है जो मीडिया अर्थात संचार माध्यमों की सहायता से किया जाता है। इसमें टेलीफोन, मोबाइल, पेजर या अन्य संचार माध्यमों का प्रयोग करते हुए बातचीत की जाती है। अब आप ये देखेंगे कि जो संचार है, माध्यम संचार यानी जो संचार की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं, उस संचार को प्रमोट करने वाले जो माध्यम है वो क्या-क्या है? टेलीफोन है, मोबाइल है, पेजर है। पेजर जो कि यूज होता था पहले, अब तो नहीं होता, लेकिन पहले पेजर यूज हुआ करता था। टेलीफोन है, मोबाइल्स हैं, ये सब जो है संचार के माध्यम है हमारे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, समूह संचार क्या है? समूह संचार संचार का वह रूप है जिसके अंतर्गत एक व्यक्ति श्रोताओं के एक समूह को संबोधित करता है। तो समूह संचार क्या है? जिसके अंतर्गत एक व्यक्ति जो है श्रोताओं के एक समूह को, समूह यानी ग्रुप, अब जो संचार है वो सुनने वालों के एक समूह को संबोधित करता है, तो उसको समूह संचार कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, संयुक्त क्रांति से आप क्या समझते हैं? कागज तथा मुद्रण का आविष्कार। कागज हम सभी जानते हैं, मुद्रण यानी छपाई, इसका जब आविष्कार हुआ संसार की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक चीज हुई। इन दोनों के मेल को ही संयुक्त क्रांति भी कहा जाता है। हम सभी को मालूम है जब से मशीनें आ गई और छपाई का काम होने लग गया, चीजें बहुत इजी हो गई, वरना सब कुछ पहले हैंड रिटन हुआ करता था और हैंड रिटन में के लिए भी पे, पेपर नहीं हुआ करता था। तो जब पेपर आया और फिर छपाई के लिए मशीनों का आविष्कार हुआ, मुद्रण का आविष्कार हुआ, तो ये एक संयुक्त क्रांति के रूप में आई। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, रेडियो किस प्रकार का जनसंचार माध्यम है? रेडियो एक श्रव्य जनसंचार माध्यम है। श्रव्य क्योंकि इसमें सिर्फ सुना जा सकता है, ना तो देखा जा सकता है, ना ही और भी कुछ तरीके इसमें इस्तेमाल हो सकते हैं, यानी सिर्फ ये आप इसको सुन सकते हैं बस। तो रेडियो एक श्रव्य जनसंचार माध्यम है। रेडियो मूलतः एक रेखीय माध्यम है जिसमें कार्यक्रमों का स्वरूप, ढांचा तथा शैली पूरी तरह तय रहता है। एक रेखीय मतलब एक ही वे में है तो, और इसमें जो इसका स्वरूप, ढांचा और जो शैली पूरी है, जो है पहले से ही फिक्स होती है कि इसको इस तरीके से ही करना है।
तो रेडियो हमारा एक जनसंचार माध्यम है जो कि श्रव्य ही है, श्रव्य माध्यम ही है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, मुद्रित जनसंचार माध्यमों की भाषा शैली कैसी होनी चाहिए? मुद्रित यानी जो प्रिंटेड हमारे जो भी माध्यम है, मुद्रित जनसंचार माध्यम, उनकी भाषा शैली यानी जो रिटर्न मटेरियल हमें मिल रहा है उसकी शैली, उसका वे क्या होना चाहिए, तरीका क्या होना चाहिए। मुद्रित जनसंचार माध्यमों में क्या क्या आते हैं? पहली बात तो समाचार पत्र आते हैं, पत्रिकाएं आती हैं और पुस्तकें आती हैं। इन माध्यमों की भाषा शैली में अनुशासन के साथ साथ गंभीरता का महत्व भी होता है। प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रमुख जनसंचार माध्यम कौन कौन से हैं? समाचार पत्र है, टीवी है, इंटरनेट है, रेडियो है आदि प्रमुख जनसंचार माध्यम है, हम सभी को मालूम है। क्वेश्चन नंबर बारह, लोगोग्राफी क्या होती है? लोगो और ग्राफी दोनों ही शब्दों का अर्थ हमें मालूम है। लोगोग्राफी लिपि के विकास का एक महत्वपूर्ण चरण है। इसमें प्रत्येक शब्द के लिए एक स्वतंत्र चिन्ह होता है। इस लिपि को शब्द लेखन भी कहा जाता है। लोगो हम सभी को मालूम है, किसी भी चीज के लिए एक लोगो यूज किया जाता है, यानी साइन यूज किया जाता है, उसे लोगो कहा जाता है। ग्राफी मतलब रिटर्न चीजों के लिए ग्राफी शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो ये लोगोग्राफी क्या हो गई कि किसी भी लिपि के विकास का एक महत्वपूर्ण चरण है और इस शब्द के लिए एक स्वतंत्र चिन्ह होता है इसमें, जिसे शब्द लेखन भी कहा जाता है। ध्वनियों के आधार पर लिपियों के विकास की प्रक्रिया ही लोगोग्राफी है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमसे कह रहा है, भारत में सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस कब और कहाँ खोला गया? तो भारत की बात हो रही है, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा पूछ लिया जाए संसार में पहला प्रिंटिंग प्रेस कब और कहाँ खोला गया, तो ये एक अलग क्वेश्चन हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ इंडिया की बात हो रही है, तो आपको क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना है। भारत में सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस कब और कहाँ खोला गया? भारत में सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस जो है पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में खोला गया और इस प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना मिशनरियों ने धर्म प्रचार की पुस्तकें छापने के लिए की थी। धर्म यानी अपने धर्म से संबंधित जो प्रचार करने थे उन्हें, उसको करने के लिए इन पुस्तकों को छापा गया। और सबसे पहले कब शुरू हुआ? पंद्रह सौ छप्पन में गोवा में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, संचार तथा जनसंचार के विभिन्न माध्यमों को स्पष्ट कीजिए। अब संचार क्या है और जनसंचार और इसके माध्यम, यानी इसका वे ऑफ जो हम संचार जनसंचार की बातें कर रहे हैं, इनके माध्यम कौन से हैं? संचार तथा जनसंचार के विभिन्न माध्यमों में टेलीफोन आता है, इंटरनेट, फैक्स, समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन तथा सिनेमा इत्यादि हैं। इसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को, संवेदनाओं को आदि को एक दूसरे के बीच संप्रेषित करता है। संप्रेषित मतलब कॉन्वर्सेशन चलती है इस तरीके की, मतलब एक दूसरे की बातें जो है एक दूसरे तक पहुंच पाती हैं और रिस्पॉन्ड भी हो पाती हैं।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, जनसंचार माध्यम के उद्देश्य के बारे में लिखिए। जनसंचार माध्यम सूचना के संप्रेषण, सामाजिक संपर्क। सूचना के संप्रेषण मतलब जो जनसंचार माध्यम है उसका मेन मोटिव क्या है? जनसंचार का मेन मोटिव ही है सूचनाओं को पहुंचाना, सामाजिक संपर्क यानी समाज से संपर्क को बढ़ाना, अभिव्यक्ति यानी चीजों को अभिव्यक्त करने के लिए तथा परस्पर व्यवहार को महत्व प्रदान करने के लिए उद्देश्य से संचालित किए जाते हैं। ऑब्वियस सी बात है, इन्हीं के लिए ही जनसंचार और संचार माध्यमों का प्रयोग हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन लेंगे हम। प्रिंट मीडिया के अंतर्गत आने वाले दो माध्यमों का उल्लेख कीजिए। प्रिंट यानी मुद्रित माध्यम, समाचार पत्र एवं पत्रिका। तो ये दोनों ही एक माध्यम है प्रिंट मीडिया के। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जनसंचार के प्रचलित माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? प्रिंट माध्यम। क्वेश्चन नंबर एटीन, मुद्रण माध्यम को स्थायी माध्यम क्यों कहा गया है? मुद्रण यानी कि वही आपका प्रिंट माध्यम। मुद्रित माध्यमों के तहत छपे हुए शब्दों में स्थायित्व होता है, इन्हें कभी भी पढ़ा व सोचा जा सकता है तथा लंबे समय तक ये सुरक्षित भी रखे जा सकते हैं, इसी के लिए इसको स्थायी माध्यम कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रिंट माध्यम से आपका क्या तात्पर्य है? प्रिंट माध्यम जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में से सबसे पुराना माध्यम है और इसमें समाचार पत्र आते हैं, पत्रिकाएं आती हैं और पुस्तकें आदि शामिल होती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इंटरनेट किसे कहते हैं? इंटरनेट आधुनिक जनसंचार का सबसे सशक्त, व्यापक और बहुआयामी माध्यम है। इसमें मुद्रण आता है, ध्वनि, दृश्य आदि सभी जनसंचार माध्यमों का संगम है। चलिए अग, अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, जिस क्वेश्चन नंबर 21, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से क्या तात्पर्य है? अभी तक हमने पिछले क्वेश्चंस में मुद्रित माध्यमों के बारे में पढ़ा। मुद्रित माध्यम यानी प्रिंट, प्रिंट माध्यम जो थे, प्रिंट यानी मुद्रण या मुद्रित यानी छपे हुए जो भी माध्यम है जिसमें हमारे समाचार पत्र, पत्रिका और पुस्तकें आती हैं। अब इलेक्ट्रॉनिक माध्यम शुरू हो रहा है, तो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में क्या-क्या आता है? इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में हमारे आता है, जिस जनसंचार में इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का सहारा लिया जाए उसे इलेक्ट्रॉनिक माध्यम कहते हैं, जैसे कि radio, Doordarshan, internet. Question number 22, मुद्रित माध्यम की किसी एक विशेषता का उल्लेख कीजिए। मुद्रित माध्यम में स्थायित्व होता है जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में नहीं होता है। पिछले ही क्वेश्चंस में हमने पढ़ा कि जो मुद्रित माध्यम है वो हमारा सबसे पुराना माध्यम है और ये स्थायित्व है, ये स्थायी माध्यम में माना जाता है क्योंकि इसमें लिखी हुई जो चीजें हैं वो सालों साल आप रख सकते हैं, कभी भी उठा के उन्हें पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, सोच सकते हैं, समझ सकते हैं। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में ये सब चीजें नहीं होती। क्वेश्चन नंबर 23, इंटरनेट की लोकप्रियता के दो कारण बताइए।
मतलब इंटरनेट इतना लोकप्रिय क्यों हुआ है, इसके दो जो मेन कारण हो सकते हैं वो बताइए। इंटरनेट जो है पत्रकारिता, मुद्रण, रेडियो तथा टीवी तीनों के गुणों से संपन्न है। हम अगर टीवी देखते हैं, रेडियो देखते हैं, न्यूज़पेपर्स, बुक्स ये सब भी पढ़ते हैं तो इन सबको अलग-अलग इनके सोर्सेज कहाँ आपको कहाँ कैसे अवेलेबल है उस तरीके से आपको मेहनत मशक्कत करनी पड़ती है। लेकिन अगर सिर्फ एक इंटरनेट है आपके पास तो आप रेडियो फॉर्म भी यूज कर सकते हैं, मुद्रण माध्यम भी यूज कर सकते हैं, टीवी फॉर्म को भी यूज कर सकते हैं। दूसरा सबसे बड़ी इसकी बात है खास, इंटरनेट पत्रकारिता हर दो घंटे बाद संशोधित होती रहती है, यानी हर दो घंटे में वो अपडेट्स देती रहती है। ऐसा नहीं है आपको क्या है पूरे दिन का आज जो भी न्यूज होगा वो आपको कल के न्यूज़पेपर में मिलेगा, लेकिन जो इंटरनेट है आपको हर सेकंड में अपडेट्स देता रहता है। कुछ भी हो रहा है आपको तुरंत ताजा खबर मिलेगी, तुरंत ताजा अपडेट मिलेगी। तो ये दो सबसे बड़ी विशेषताएं हैं जिसकी वजह से इंटरनेट ने इतनी लोकप्रियता पाई है। क्वेश्चन नंबर 24, सूचना प्राप्त करने के किन्हीं दो स्रोतों पर टिप्पणी कीजिए। इंटरनेट यह इलेक्ट्रॉनिक मीडियम मीडिया का सर्व सर्वाधिक सशक्त माध्यम है और दूसरा समाचार पत्र ये प्रिंट मीडिया का सशक्त माध्यम है। तो सूचना हमें दो इन तरीकों से प्राप्त होती है। ये दो सोर्सेज हैं जो बहुत ही मेन और इम्पोर्टेंट है, इंटरनेट और समाचार पत्र। क्वेश्चन नंबर 25, टीवी लोकप्रिय माध्यम क्यों है? टीवी क्यों इतना लोकप्रिय है? टीवी लोकप्रिय माध्यम इसलिए क्योंकि इसके द्वारा शब्द, ध्वनि और दृश्य तीनों के सम्मिलित प्रभाव का आनंद लिया जा सकता है। तो टीवी जो है इसलिए भी सबसे ज्यादा लोकप्रिय है कि आप उसमें देख सुन सकते हैं और जो है शब्दों को आप देखेंगे कि रिटर्न फॉर्म में भी आता है जो कि इंटरनेट में भी हमें मिलता है, लेकिन टीवी भी जो है लोकप्रिय माध्यम इस कारण से रहा है। क्वेश्चन नंबर 26, जनसंचार क्या है? जब हम किसी समूह के साथ प्रत्यक्ष संवाद करने की अपेक्षा किसी यांत्रिक माध्यम से संवाद करते हैं तो उसे जनसंचार कहते हैं। कहने का अर्थ है कि दो लोग खड़े हैं, आपस में बातें कर रहे हैं, एक व्यक्ति अपनी सूचनाओं को संप्रेषित कर रहा है, मतलब बांट रहा है, दूसरा सुन रहा है, फिर दूसरा जो है अपने मन की बातों, विचारों, भावों को, सूचनाओं को सुना रहा है, सामने वाला सुन रहा है। तो ये क्या हो गया, एक तो संप्रेषण हो गया, संवाद हो गया। लेकिन आप इंटरनेट का यूज कर रहे हैं, टेलीफोन का यूज करते हुए किसी दूसरे से बात कर रहे हैं, अपनी बातों को बता रहे हैं, तो आपने यहाँ पे क्या किया, एक यांत्रिक माध्यम का प्रयोग किया, मशीन का प्रयोग किया, संचार का माध्यम का प्रयोग किया, तो ये आपका क्या हो गया, जनसंचार हो गया। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 27, समाचार पत्र सर्वाधिक पसंद किया जाने वाला जनसंचार माध्यम क्यों माना जाता है? अच्छा, जो ये समाचार पत्र है आप देखेंगे आज भी, हालांकि इनकी इतना अब तादाद में लोग न्यूज़पेपर्स नहीं पढ़ते हैं, लेकिन वो बंद भी नहीं हुआ है। इसकी, इसके जो अभी भी पाठक हैं वो अभी भी बरकरार हैं, चल रहे हैं, मतलब बहुत लोग हैं, परसेंटेज कम है लेकिन लोग पसंद करते हैं। तो इस माध्यम का इतना लोकप्रिय होने का क्या कारण है? ये सुविधा अनुसार पढ़ा जा सकता है, इसे संरक्षित किया जा सकता है यानी संभाल के रखा जा सकता है, और ये स्थायी होता है, ये भी परमानेंट होता है। तो ये भी जो है इतना फेमस होने का या इतना पसंद किया जाने वाला जो माध्यम है वो इस कारण से है। क्वेश्चन नंबर 28, जनसंचार के साधन जनमत पर क्या प्रभाव डालते हैं? जनमत यानी आम जनता जो है और जनसंचार का प्रयोग कर रही है तो उससे उनका क्या अफेक्ट हो रहा है? जनसंचार के साधन अपने प्रभाव से जनमत को निर्मित कर रहे हैं, संशोधित कर रहे हैं एवं परिवर्तित कर रहे हैं। तो जनसंचार का जो माध्यम है उससे लोग जो है नवनिर्मित हो रहे हैं अब और संशोधित हो रहे हैं, बदल रहे हैं। लोगों को अगर चीजें पता ही नहीं लगेंगी तो वो बदलाव कैसे आएगा, परिवर्तित हो रहे हैं, तो वो अपना प्रभाव इस तरीके से डाल रहा है। क्वेश्चन नंबर 29, आधुनिक मुद्रण तकनीक के आविष्कार का जो श्रेय है किसे दिया जाता है? यानी अब जो आ, नया जो मुद्रण तकनीक है उसका आविष्कार जो है किसे दिया, उसका श्रेय किसे दिया जा सकता है? जर्मनी के जॉनिस गुटेनबर्ग को। क्वेश्चन नंबर थर्टी, रेडियो समाचार की भाषा कैसी होनी चाहिए? रेडियो जो है जो कि एक श्रव्य माध्यम है उसमें भी समाचार सुनाए जाते हैं, तो उसके लिए कैसी भाषा शैली होनी चाहिए? रेडियो समाचार की जो भाषा है व्याकरण शुद्धि की अपेक्षा उच्चारण और श्रवण की शुद्धि से युक्त हो तथा समाचार के क्रम पर अधिक केंद्रित हो। कहने का अर्थ है कि जब समाचार है वो भी रेडियो का, अगर उसके लिए जो समाचार तैयार किया जा रहा है तो उसको लिखते वक्त ये ध्यान में रखना है कि चाहे आप भाषा व्याकरण की शुद्धि उतनी ना हो, लेकिन जो उच्चारण है यानी जो बोला जा रहा है और जो बोला जा रहा है और जो श्रवण की शुद्धि है वो एकदम प्रॉपर हो, क्योंकि वो सुनने का ही माध्यम है। तो आसान शब्दों का प्रयोग करते हुए कॉन्टिन्यूटी बनी रहे, उसमें किसी भी तरीके का अटकाव ना हो, वो बोलना, उच्चारण करना, उस पर फोकस करना ज्यादा जरूरी होता है और जो समाचार के क्रम पर अधिक केंद्रित हो, फोकस हो, तो ये रेडियो समाचार की भाषा शैली होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, समाज के आधुनिकीकरण में जनसंचार माध्यमों की क्या भूमिका है? जनसंचार जो है वो समाज का आधुनिकीकरण कर रहा है, यानी उसे उसमें नयापन ला रहा है। वो कैसे ला रहा है? जनसंचार अपनी भूमिका कैसे दे रहा है? सूचना देकर शिक्षित कर रहा है लोगों को, मनोरंजित भी कर रहा है और निगरानी भी कर रहा है। तो इन सभी माध्यमों से वो आधुनिकीकरण फैला रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, जनसंचार के दुरुपयोग से क्या परिणाम संभव है? यानी जनसंचार का अगर गलत इस्तेमाल किया जाए और तो उसके क्या परिणाम हो सकते हैं? जनसंचार का जो दुरुपयोग है वो अपराध को बढ़ावा दे रहा है, जो कि सभी देख सकते हैं। Question number thirty three, FM radio का विस्तार किस उद्देश्य से हुआ था? सूचना देना, शिक्षा, राष्ट्र निर्माण तथा मनोरंजन के लिए एफएम रेडियो का भी विस्तार हुआ था।
और एक वक्त पे लोग चलते फिरते एफएम रेडियो का इतना क्रेज हुआ करता था कि लोग सुनते थे और एफएम रेडियो के माध्यम से सिर्फ आपको गीत संगीत ही नहीं बल्कि मनोरंजन भी दिया जाता है, राष्ट्र निर्माण के लिए भी कोशिशें की जाती है, शिक्षा दी जाती है, सूचनाएं भी दी जाती हैं। तो इस तरीके से ये रहे जनसंचार पाठ से संबंधित आपके कुछ प्रश्न जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल हो सकते हैं। इन्हें बहुत ही ध्यान से पढ़ें, आपके लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, क्वेश्चंस आपको हेल्पफुल लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं, तो जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा, जिससे कि और भी हम वीडियोज ऐसी आपके लिए ला सकें। धन्यवाद।